Hello दोस्तों, welcome back to my YouTube channel pregnancy and newborn tips Hindi. दोस्तों आज का टॉपिक है normal delivery के लिए आपको क्या करना चाहिए, इस बारे में बात करेंगे आज। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है पंकज और मेरा यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। अगर आज का जानकारी आपको यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि ऐसे वीडियो का अपडेट आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों pregnancy में प्रेगनेंसी माताओं का पहला सवाल ये होता है कि हमको normal delivery होनी है तो इसके लिए क्या क्या करना चाहिए। और pregnancy में हर कोई चाहता है कि हमारा बेबी नॉर्मल और नेचुरल तरीके से जन्म ले। ये सपना pregnancy में सब महिला को होती है। दोस्तों normal delivery के लिए जो जो टिप्स आपको फॉलो करना चाहिए, चलिए आगे जान लेते हैं। Tips number 1, normal delivery के लिए आप दिन में जब भी खड़े होती है आपको एकदम स्ट्रेट खड़े रहना है। इससे क्या होगा, आपका बेबी का हेड pelvis में जाने के लिए सही से प्रेशर ले पाएगा और इसकी वजह से आपका सर्विक्स खुलने लगेगा। दोस्तों आप बात करते हैं tips number 2 की। pregnancy में आपको डेली वॉकिंग करना है। दोस्तों वॉक मतलब आपको रोज़ पैदल चलना है, कम से कम आधा घंटा आपको डेली पैदल चलना है। normal delivery के लिए चलना फिरना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों आप चाहे तो ये आधा घंटा 3 बार में चल सकते हैं, 10 मिनट 10 मिनट करके। दोस्तों ये चलने फिरने की वजह से आपका बेबी का हेड पेट के नीचे की तरफ जाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। Tips number 3 पे बात करेंगे castor oil के बारे में। ये castor oil आपका pregnancy को normal delivery होने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। दोस्तों ये castor oil आपको लेना है pregnancy का लास्ट महीने में। आप ये castor oil 9 महीने में स्टार्ट कर सकते हैं। castor oil लेने से आपका पेट में जो कब्ज़ वो सही से क्लीन हो जाएगी। ये castor oil आप आधा से 1 चम्मच दिन में ले सकती है। दोस्तों pregnancy का लास्ट में कब्ज़ का बहुत बड़ा प्रॉब्लम होती है प्रेगनेंसी माताओं को, इसलिए pregnancy का लास्ट में जब आपका पॉटी सही से क्लियर होंगे तो आपका बेबी पेल्विक्स की तरफ आसानी से जा पाएगी और इससे आपको normal delivery होने के लिए बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। दोस्तों आप बात करते हैं tips number 4 की। pregnancy के लास्ट में आपको लेना है ajwain का लड्डू, क्योंकि ये ajwain गर्म होती है और ये ajwain का लड्डू खाने की वजह से आपका शरीर को normal delivery के लिए तैयार करती है। दोस्तों normal delivery के लिए आपको 9 महीने में कुछ गर्म वाला चीज़ का सेवन करना चाहिए। आप इस समय दिन में कम से कम 1 से 2 बार गुनगुना गर्म पानी थोड़ा थोड़ा पीते रहिए।
इस समय गर्म वाला चीज़ खाने से आपको normal delivery होने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं tips number 5 की। दोस्तों, normal delivery के लिए आप 9 महीने में sharirik relation कर सकती है। इस समय रिलेशन करने से क्या होगा दोस्तों, आपका bacchedani ka munh खुलने लग जाएगी। पर दोस्तों, ये रिलेशन करने से पहले आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, क्योंकि इस समय प्रेगनेंसी माताओं का कंडीशन अलग अलग होती है, इसलिए डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही आप sharirik relation करें। दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी जो आपको normal delivery होने के लिए बहुत ज़्यादा मदद कर सकती है। प्रेगनेंसी में आप ज़्यादा ये स्ट्रेस और चिंता ना करें normal delivery के लिए, आपको normal delivery हो जाएगा। कुछ चीज़ का आप फॉलो करें और खुशी रहे प्रेगनेंसी में। मैं आशा करता हूँ आपको normal delivery में ही आपका बच्चा जन्म लेगा। दोस्तों, आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको यूज़फुल लगा है। अगर यूज़फुल लगे तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.